हेलो दोस्तो राधे राधे कैसे हो आप लोग तो आज में लेकर आई हूँ आपके लिवकार्ड ओनलाइन साडी सेल आज मैं इसका रिव्यू दूँगी बहुत अच्छी अच्छी साडिया हैं आप एक बार जरूर देखें वीडियो में सुरू से लाज तक बने रहें तो ये सबी साडियों के लिंक उसका प्राइज इस वीडियो में में इसलिए आप सुरू से लाज तक ये वीडियो को देखें तो ये रही पहली साडी ये एक कांजी वरम साडी है मैं पहले बता दे रही हूँ ये कोई औरिजनल साडी नहीं है फर्स्ट कॉपी बिलकुल भी क्योंकि कांजी वरम साडी जो होती है वह बहुत महंगी मिलती है तो ये मतलब ऑनलाइन साडी ली हुई है फ्लिपकाट से तो ये उतनी ज्यादा कोश्टी नहीं है इसका प्राइज दिया हुआ है वीडियो में मैं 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 सिन कर दूंगी आप एक बाद चेक कर लेना इ वहां एक लिए ँटल शारी इसका बहुत चुपसूरत थी इसकि क्यों आप बहुत अछी थी मैं ट्री जार भी एक अच्छी है उतनी ज्यादा नहीं कह सकते लेकिन हाँ तो आपको डिजाइन दिख रहा है तो यह कोई प्रिंट नहीं है यह रेसम का धागा का किया हुआ है आप देख सकते हो इसमें बहुत सारे कलर आपको मिल जाएंगे तो मैंने यह रेड और ब्लू की कॉंबिनेशन वाला मंगवाई थी यह नीचे का दिया हुआ है पूरी सारे में वर्क दिखेगा यह साइड का है जहां पर आपको वो ब्लाॉस दिया हुआ है इसकी जो ब्लाॉस है यह रही इसकी ब्लाॉस यह पुरा वर्क किया हुआ है इसमें भी प्लेन बिल्कुल भी नहीं ha अच्छी थी, साइनिंग कपड़ा है, पर लाइट की वज़े से इसका कलर चेंज हो जा रहा है, आप देख सकते हो, ये पीछे का है, इसमें रेशम का देखर धागा-धागा का काम किया हुआ है, बहुत सफाई के साथ काम किया हुआ है, बिल्कुल, ये कलर बाद आप इसे कहीं भी पहन के जा सकते हो, शादी में, किसी फंक्शन में, बहुत अच्छा दिखेगा, ये है सेकेंड साडी, जो प्योर रेड कलर की है, जो बलड रेड बोलते हो, वो रेड कलर है, ये एक सिल्क बनारसी साडी है, ये भी फर्स्ट कॉपी नहीं है, ये फिलिप कार्ट का ही साडी है, आप देख सकते हो, ये एक बनारसी साडी है, मुझे थोड़ी डिसकांट में मिली थी, अब भी इसकी प्राइज आट सो के आसपास है, इसमें भी बहुत सारे आपको कलर मिल जाएंगे, मगर मुझे रेड कलर अच्छा लगा, तो मैं खरी प्यारा दिखेगा, आप देख सकते हो, इतना प्यारा इसका बनारसी लूक आ रहा है, बिल्कुल साइनिंग कपड़े है, बिल्कुल सॉफ्ट सा, पूरे साडी में वर्क किया गया है, वही धागा का वर्क है, ये बलाउज है, इसका, बलाउज लेकिन बिल्कुल प्लेन है इसमें कोई भी वर्क नहीं है, ये साइड में दे रखा है, आप पटी, इसका बैक है, अब मैं बैक दिखा दे रही हूँ, कि पीछे में, मतलब देख सकते हो, आप धागे का काम किया हुआ है, धागा आपस में बिल्कुल भी उल्जे हुए नहीं है, ना निकला हुआ है, बहुत ऐसे पीसे मिल जाते हैं, डिफेक्ट जिसमें ना एक दूसरे में धागा फसा हुआ रहता है, धागा एक कीचो तो सारा धागा निकल जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बहुत अच्छी थी साड़ी, ये है थर्ड नमबर की साड़ी, ये कांजी वरम साड़ी है, ये भी दो कलर की साड़ी है, हल्का ब्लू ग्रीन वाले जो कलर आता है, मुझे इसका कलर का नाम नहीं पता, आपको अगर महलूमत हो, आप जरूर कमेंट में लिखिएगा, महरून में है ये, ये भी बहुत ही कम प्राइज में है, अगर आप ट्राइम मेंबर हो, फ्लिप कार्ड में, तो आपको और भी जादा डिस्काउंट में मिल जाएगा, ये आप सादी में कहीं भी पहन के जा सकते हो, इससे यहां दुल्हन लोग भी केरी कर सकती है, प्यारा दिखेगा, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी, ये पूरेस, ब्लाउज भी बिल्कुल प्लेन था, ब्लाउज में कोई वर्क नहीं था, ऐसा दिया हुआ, तो नहीं ये अप देख सकते हो, इतना बारिक काम किया हो, है थागे का फ्रे वाला प्लाज बिल्कुल भी नहीं है ü Из दिखोते लिए दिखो निगल जाता है या उसमें से कलर जैसयार निकलता है या सितारवा वह एरे जो भी जड़ी का काम वह निकल जाता है लेकिन बिल्कुल रेशम का धागे का किया हुआ है यह है लास्ट साडी ये भी सिल्क बनार सी साड़ी है पिंक कलर का है ये पिंक और ओरेंज में आप देख सकते हैं इसमें दो कलर था मैं पिंक और ओरेंज में मेरी ये साड़ी पूरी ओरेंज कलर की है और इसका जो आचल है वो पिंक कलर का है बिल्कुल इसका पोजिट भी एक डिजाइन था जिसमें आपको पूरी साड़ी जो है वो पिंक में मिलेगी औरेंज में आपको मुझे अच्छा दिखा मेरे पास था नहीं तो मैंने इसे ओर्डर किया था लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी बहुत ही प्यारा दिखत सबी साड़ी का लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी आप एक बाद चेक कर लेना अगर अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर देना लाइक कमेंट और सेयर करना यह इसका ब्लॉज भी बिल्कुल प्लेन सा था आप चाहो तो बाहर से इसका ब्लॉज लेके सिल्वास रखते हो यह साइड में दिया है बाजू या फिर बैक साइड में जो डालते हैं नीचे पट्टी वो आप देख सुकते हैं बॉर्डर है इसका बहुत साइन कर रहा है लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत बहुत अच्छा था कलर बहुत प्यारा दिख रहा था तो मेरे चैनल पर बने रहने के लिए थैंक यू सो मॉच मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई